अब हमारे पास एक ऐसी वेबसाइट है जो कि काफ़ी अच्छी दिख रही है, लेकिन हमें ध्यान देना है कि मोबाइल फ़ोन स्क्रीन पर भी अच्छी दिखनी चाहिए। तो हमें ध्यान देना है कि हमारे सभी पेजेस एक छोटी स्क्रीन साइज़ के लिए भी ऑप्टिमाइज होने चाहिए। होम पेज के साथ दोस्तों शुरू करते हैं वर्डप्रेस डैशबोर्ड पर वापस जाते हैं, पेजेस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर होम पेज देखते हैं। एडिट विद Elementor पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ नीचे लेफ़्ट पर जाएँगे और रिस्पॉन्सिव मोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ ऊपर ये टैब आ जाएगा जहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हैं कि आपकी वेबसाइट कैसी डिस्प्ले होगी। डेस्कटॉप व्यू को हम टैबलेट व्यू में चेंज कर सकते हैं या मोबाइल फ़ोन व्यू में, जैसा कि आप देख सकते हैं। हमें यहाँ पर कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है ताकि ये छोटे स्क्रीन साइज़ पर भी दोस्तों अच्छे दिखें। देखिए टेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा है और बहुत बड़ा है, तो मैं यहाँ पर पेन आइकॉन पर क्लिक करूँगा। स्टाइल के अंदर मैं टाइपोग्राफी पर जाऊँगा और टेक्स्ट के साइज़ को थोड़ा कम करते हैं। कुछ दोस्तों देखिए ऐसा, यहाँ पर मुझे लाइन हाइट भी चेंज करनी है। लाइन हाइट के लिए मैं कुछ ऐसा करूँगा, देखिए कुछ इस टाइप का। ये पहले से काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। ये टेक्स्ट ठीक है, इमेज भी ठीक है। जब हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट है और देखिए टैबलेट वर्जन हो गया। फ़ोन वर्जन देखते हैं। अब आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट चेंज हो चुका है। ये साइज टैबलेट व्यू वाले चेंज से लिया गया है। चेंजेस डेस्कटॉप व्यू से टैबलेट और मोबाइल की तरफ जा रहे हैं। मान लेते हैं कि हम कुछ भी टैबलेट पर चेंज करते हैं वो डेस्कटॉप वर्जन को इफेक्ट नहीं करेगा। आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, आप साइजेस गैप सब कुछ बदल सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में टैबलेट वर्जन इफेक्ट नहीं करेगा। मोबाइल वर्जन काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो आपको यहाँ पर कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, पर हमने नोटिस किया है कि लोगो काफ़ी बड़ा है। इससे नीचे मेन्यू की तरफ पुश हो रही है। हमें हेडर का ध्यान रखना है। हम इसे Elementor में नहीं कर सकते, हमें वर्डप्रेस कस्टमाइजर में करना पड़ेगा। चेंजेस को सेव करने के लिए अपडेट पर क्लिक करिए और फिर चलिए वेबसाइट पर जाते हैं और कस्टमाइज पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हेडर पर क्लिक करिए, मोबाइल मेन्यू। यहाँ पर हम मोबाइल वर्जन के लिए एक अलग सा लोगो लगाते हैं। सेलेक्ट इमेज पर क्लिक करते हैं। मैं लोगो के लिए एक इमेज चूज करूंगा। लोगो की मैक्सिमम हाइट के लिए मैं इसे 35 पिक्सल कर दूंगा।
अब हम पब्लिश पर क्लिक करेंगे और फ़ोन पोर्ट्रेट मोड में Elementor पर वापस जाएँगे। अब हम क्लिक करके जब पेज रिलोड करेंगे तो हमें देखना चाहिए कि लोगों का साइज़ बदल चुका है। हमें वापस रिस्पॉन्सिव मोड पर जाना है, मोबाइल फ़ोन स्क्रीन पर क्लिक करना है। अब देखिए लोगो जो है वो छोटा हो गया है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन पर वेबसाइट खोलिए और इस वैल्यू को और इस वैल्यू के साथ थोड़ा इधर उधर करिए। लोगो मैक्सिमम हाइट, आपको यहाँ पर एक अमाउंट करना है ताकि लोगो अच्छा दिखे, जिससे ये मेन्यू पुश नहीं होना चाहिए। कुछ और चेंज है जो मैं मोबाइल मेन्यू में करता हूँ। ये मैं ये वाला टेक्स्ट हटाना चाहता हूँ। यहाँ पर हैमबर्गर आइकॉन है, मैं डिस्प्ले मेन्यू टेक्स्ट को सेलेक्ट करूँगा। फिर हम पब्लिश करके रीलोड करेंगे। रिस्पॉन्सिव मोड, फ़ोन स्क्रीन पर क्लिक करिए। अब आप देख सकते हैं कि मेन्यू टेक्स्ट जा चुका है। अब देखिए मैं डिफ़ॉल्ट आइकन को दोस्तों 3dx में चेंज करना चाहता हूँ। देखिए ये एक अच्छी एनिमेशन डिज़ाइन है। पब्लिश पर क्लिक करेंगे। आखिर में मुझे सर्च फंक्शन भी हटाना है दोस्तों। हम यहाँ पर मेन्यू पर क्लिक करेंगे। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर सर्च बार है और देखिए मुझे ये हटाना है, तो मैं मोबाइल मेन्यू सर्च को डीसेलेक्ट करूँगा और फिर से पब्लिश करूँगा। ये काम किया या नहीं ये देखने के लिए पेज को रिलोड कीजिए। रिस्पॉन्सिव मोड पर जाइए और मोबाइल फ़ोन स्क्रीन पर क्लिक करिए। अगर आप अपने फ़ोन पर ही पेज रिलोड करें तो ये जल्दी हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं चेंज हो चुके हैं, सर्च बार चली गई है। होम पेज के लिए इतना ही। अब ये हर स्क्रीन साइज पर अच्छा लग रहा है। अब हम डैशबोर्ड पर वापस जाकर दूसरे पेजेस को भी देखेंगे। यहाँ वापस जाते हैं। हमें अभी अबाउट पेज को देखना है एंड एडिट विद Elementor पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स और फिर चलेंगे रिस्पॉन्सिव मोड पर। पहले जाएँगे टैबलेट पर। मुझे लग रहा है कि ये ठीक दिख रहा है। यहाँ पर थोड़ा वाइड है। टैबलेट स्क्रीन के लिए इमेज साइज भी ठीक है। इमेज का साइज बिल्कुल ठीक है। मोबाइल पोर्ट्रेट मोड पर जाते हैं। टेक्स्ट ठीक लग रहा है, हेडिंग भी देखिए सही है। यहाँ मैंने देखा है कि इमेज थोड़ी ज़्यादा छोटी है। पेन आइकॉन पर क्लिक करते हैं। स्टाइल पर जाइए, विड्थ पर जाइए और इसको थोड़ा सा बदलें। हम इमेज साइज को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर वापस जाते हैं और यहाँ पर भी इमेज साइज को थोड़ा बड़ा कर देते हैं। विड्थ पर जाइए और कुछ इस तरह से। अबाउट पेज के लिए इतना।